Hello everyone, welcome to Akhilpriya classes. हम कर रहे हैं class 8th के chapter number 2 linear equations in one variable की एक्सरसाइज 2.4 के question no. 1 और question no. 2 के सॉल्यूशन। मैं हूँ प्रियंका अखिलेश दीक्षित और मैं वेलकम करती हूँ आपका मेरे चैनल पे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करिए चैनल को। तो स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Amina thinks of a number and subtracts five by two from it. She multiplies the result by 8. The result now obtained is 3 times the same number she thought of. What is the number? So basically question में क्या कहा गया है कि अमीना नाम की लड़की है जिसने एक नंबर के बारे में सोचा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके सॉल्यूशन को। क्योंकि उसने कोई नंबर सोचा है तो सपोज कर लीजिए उसने कोई नंबर सोचा है एक्स। अब इस एक्स नंबर में से हमें सब्ट्रैक्ट करना है फाइव बाई टू को। Okay, so we will subtract, uh, uh, five by two from x. और इसके बाद क्या है, she multiplies the result by 8, यानी कि जो भी रिजल्ट आ रहा है सब्ट्रैक्शन करने के बाद उसे उसने 8 से मल्टीप्लाई कर दिया है। तो ये हमारे पास इक्वेशन आ गई। फिर क्या है, the result now obtained is 3 times the same number she thought of, यानी कि जो अब रिजल्ट आ रहा है वो जो सेम नंबर उसने सोचा हुआ था, यानी कि उसने एक्स सोचा था, उसका 3 टाइम्स आ रहा है। तो ये हमारी इक्वेशन है जिसे हमें सॉल्व करना है क्वेश्चन में। तो बस हम इसको अब सॉल्व कर लेते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। एट एक्स आ जाएगा हमारे पास और यहाँ आ जाएगा eight into five by two is equal to three x, और यहाँ से ये कट हो जाएगा तो हमारे पास आ जाएगा eight x minus twenty is equal to three x. अब हम ट्रांसपोज कर देते हैं एक्स के वेरिएबल को लेफ्ट हैंड साइड, तो हमारे पास आ जाएगा eight x minus three x is equal to twenty आ जाएगा हमारे पास, और यहाँ से हमारे पास आ जाएगा five x is equal to twenty. So x की जो वैल्यू है that will comes out to be twenty by five is equal to four. तो यानी कि जो वो नंबर वो सोच रही है वो कौन सा नंबर है, वो है 4। So x is our required number which Amina thinks of. So ये हमारे question no. 1 का जो है सॉल्यूशन है। आई होप आप लोगों को इसका सॉल्यूशन जो है क्लियर हो गया होगा। अब हम करते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन का सॉल्यूशन। सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास, a positive number is 5 times another number. If 21 is added to both the numbers then one of the new numbers become twice the other new number. What are the numbers? तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे सॉल्यूशन को। तो देखिए क्वेश्चन में हमें कहा गया है कि एक पॉजिटिव नंबर है और उस नंबर से 5 टाइम्स, अ, बड़ा एक अलग और नंबर है ओके तो चलिए सपोज़ करते हैं कि पॉजिटिव नंबर जो है वो x होगा। Let positive number be x और उस पॉजिटिव नंबर से फाइव टाइम्स अनदर नंबर बड़ा है तो वो अदर नंबर हम ले लेते हैं। अदर नंबर हम ले लेंगे इक्वल टू फाइव एक्स ये हमें क्वेश्चन में कहा गया है। If twenty one is added to both the numbers यानी कि अब हमें क्या करना है, दोनों नंबर्स में ट्वेंटी वन ऐड करना है। तो देखिए जैसे क्वेश्चन में हमें कहा गया है ट्वेंटी वन हम दोनों तरफ़ जो है ऐड कर देते हैं दोनों ही नंबर में। फिर उसके बाद कहा है then one of the new numbers become twice the other number यानी कि जो अब नया नंबर बन रहा है, वो दूसरे नंबर से ट्वाइस ज़्यादा है। यानी कि हमें जो क्वेश्चन में कहा गया है वो ये है कि five x plus twenty one जो नंबर बन रहा है, वो इस नंबर से ट्वाइस ज़्यादा है। तो ये हमारी रिक्वायर्ड इक्वेशन है जिसे हमें सॉल्व करना है and we have to find the new numbers इन दोनों नंबर्स को फाइंड आउट कर लेंगे तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं। ये हमारे पास रहेगा five x plus twenty one as it is second side हम इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं और हमारे पास आ जाएगा ये। Now we will transpose x variable को एक साइड कर लेते हैं तो five x minus two x आ जाएगा और सेकेंड साइड हमारे पास राइट हैंड साइड आ जाएगा। Forty two minus twenty one क्योंकि ये पॉजिटिव था राइट हैंड साइड जाएगा नेगेटिव हो जाएगा। यहाँ से हमारे पास आ गया five x minus two x is equal to three x और forty two minus twenty one is equal to twenty one so यहाँ से हमारे पास आ गई एक्स की value twenty one by three और एक्स आ गया हमारे पास सेवन तो इसको हम क्या करेंगे कि x जो है हमारा एक नंबर आ गया और दूसरा नंबर हमने क्या सपोज़ कर रखा है फाइव एक्स तो यहाँ हमारे पास दोनों नंबर की वैल्यूज़ आ जाएँगी, हम x की वैल्यू पुट करते हैं। तो एक नंबर तो हमारा जो है वो आ गया वन नंबर इज़ सेवन और अदर नंबर जो था हमारे पास वो क्या था फाइव एक्स सो हम क्या करेंगे फाइव इंटू एक्स एक्स की वैल्यू हमारे पास सेवन है तो यहाँ आ जाएगा thirty five so x and thirty five जो है ये हमारे रिक्वायर्ड नंबर्स हैं। सो आई होप आप लोगों को ये सॉल्यूशन भी जो है क्लियर हो गया होगा कि इसे हमने कैसे किया है। अगर आपकी कोई भी क्यूरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं। और चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए और thank you so much for watching this video.